हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे हेल्दी mango smoothie bowl. ये एक बहुत ही डिलीशियस, जल्दी से बन जाने वाला और बहुत ही हेल्दी ब्रेकफास्ट है। इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक ब्लेंडर लिया है, उसमें डाल देंगे पील किया हुआ, क्यूब किया हुआ और फ्रीज़ किया हुआ मैंगो। मैंगो को फ्रीज़ करने से जो ये स्मूदी है ये बहुत ही क्रीमी बनती है, तो ये स्टेप आप ज़रूर फॉलो करिए। साथ ही में हम डाल देंगे आधा कप फ्रीज़ किया हुआ केला, उसके साथ हम डाल देंगे दही और डाल देंगे साथ में कुछ दूध। मैंने यहाँ पे लो फैट दूध यूज़ किया है, लेकिन आप चाहें तो नॉर्मल मिल्क भी यूज़ कर सकते हैं। मैंने यहाँ पे थोड़ा सा कोकोनट मिल्क भी यूज़ किया है, ये बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो सिर्फ प्लेन मिल्क यूज़ कर लीजिए। अब इन सारे इंग्रेडिएंट्स को हम अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लेंगे और बिल्कुल एक स्मूथ सा मिक्सचर बना लेंगे, जो कि हमारी smoothie bowl का बेस होगा। तो ये हमारा स्मूथ मिक्सचर बिल्कुल तैयार है। अब इस मिक्सचर को हम जो हम जिस बोल में ये सर्व करने वाले हैं उसमें ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो आप अच्छी सी कोई भी बोल ले लीजिए जिसमें इसको आप सर्व करना चाहते हैं, और जो ये स्मूदी है हमारी मैंगो की, इसको हम इस बोल में ट्रांसफ़र कर लेंगे। तो ये गई हमारी सारी स्मूदी इस बोल में। देखा आपने ये कितनी क्रीमी लग रही है, बिल्कुल पतलापन नहीं है इसमें, और ये आया है हमारे मैंगो और बनाना को फ्रीज़ करने की वजह से। अब जो हमारी ये मैंगो स्मूदी है इसको हम टॉप कर लेंगे कटे हुए केले की स्लाइसेस से। मैंने यहाँ पे कुछ मैंगो की स्लाइसेस ली हैं। उसी के साथ हम डाल देंगे कुछ फ्रोज़न स्ट्रॉबेरीज जो कि मेरे पास रखी हुई थी, और डाल देंगे कुछ ब्लूबेरीज। इसकी जो टॉपिंग है ये आप अपनी चॉइस के हिसाब से कर सकते हैं, बिल्कुल ज़रूरी नहीं है जो मैंने टॉपिंग करी है वही आपको करनी है। मैं यहाँ पे चिया सीड्स भी डाल डाल रही हूँ और साथ ही मेरे पास कुछ यहाँ पे एडिबल फ्लावर्स थे वो भी मैं यूज़ करूँगी। आपके पास जो भी फ्रूट्स घर में अवेलेबल हों आप उससे इस smoothie bowl को टॉप कर सकते हैं। बहुत ही हेल्दी, फिलिंग और डिलीशियस ब्रेकफास्ट देखा कितनी जल्दी रेडी हो गया। तो ये हमारी mango smoothie bowl रेडी है सर्व करने के लिए। इसके सारे इंग्रेडिएंट्स यहाँ पे मैंने मेंशन कर रखे हैं, इनको आप नोट डाउन कर लीजिए और झटपट से ये mango smoothie bowl अपने घर में बना के अपने फैमिली मेम्बर्स को खिलाइए और मुझे कमेंट में बताइए कि आपको ये कैसी लगी। And do not forget to subscribe to my channel.